Next question, question says a wire carrying current I has the shape as shown in the अपने को डायग्राम में जो दे रखा है। Uh, साथ के साथ हमें ये भी दिया हुआ है कि linear part of the wire are very long, उसको हम इन्फाइनाइट मान सकते हैं, and parallel to the X axis while semicircular portion of the radius R is lying in Y Z plane. हमें बताना है magnetic field at ओ क्या होएगा। नाउ सवाल आपके बेसिक्स यहाँ पे क्लियर हैं तो मुश्किल नहीं है, और इसी के साथ साथ आपकी जो एक्स्ट्रा जानकारी के लिए सवाल JEE में पूछा जा, जा चुका है और यही सवाल आपके रोडो में और बाकी अच्छी और किताबों में भी है। एट द सेम टाइम यहाँ पे उन्होंने एक एडिशनल यहाँ पे हमें ध्यान देने की ज़रूरत पड़े, ऐसा एक एडिशनल काम और किया हुआ है। वो ये है कि एक्स वाई जेड एक्सिस जो है, यूजुअली इसको हम एक्स एक्सिस, इसको वाई एक्सिस और इसको जेड एक्सिस मानते हैं। यहाँ पे एक्सिस भी चेंज कर दिए गए हैं। ये आपका जेड एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है, ये आपका एक्स एक्सिस है, इन्होंने ऐसा दिया हुआ है। नाउ आपकी जो वायर्स हैं, वायर्स ऐसी आ रही हैं कि एक वायर ऐसी आई आपकी इन्फाइनाइट वायर, उसके बाद ये वाई Z plane में इस वायर ने यहाँ पे एक semicircular लूप बनाया और ये वायर फिर वापस करंट I ऐसे कैरी करके वापस आ गई। यहाँ पे अपने को इसका radius are दिया हुआ है और ये जो आपका ओरिजिन है इस जगह पे हमें बताना है कि Magnetic field क्या होगी। नाउ इस जगह पे जो Magnetic field आएगी, इसको हम वायर को तीन पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं, वन, टू और थ्री। सो यहाँ पे जो आपकी बी नेट होएगी वो होएगा B one plus B two plus B three, इनका तीनों का वेक्टर सम ये आएगा। सो ये आपकी Magnetic field होएगी। नाउ इस वायर की वजह से अगर हम देखेंगे तो ये आपका एक्स एक्सिस में वायर ऐसे जा रही है, Magnetic field आपकी माइनस के डायरेक्शन में होएगी और इसकी वैल्यू को जो एक स्ट्रेट लाइन वायर है, सो आप बी वन को यहाँ पे एक काम करते हैं, सीधा ऐड ही कर लेते हैं यहाँ पे, राइट। सो इस बी वन की जो वैल्यू है एक स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर की वजह से जो हम Magnetic field लिखते हैं वो आएगा यहाँ पे mu naught I divided by आपकी straight semi infinite current carrying wire है उसकी वजह से आ जाएगा mu naught I divided by four pi R, और इसकी डायरेक्शन जो होएगी ये होएगी माइनस के कैप, ये आपकी डायरेक्शन आएगी because ये जेड एक्सिस है, ये माइनस डायरेक्शन में आ जाएगा। बी टू की अगर हम बात करें, बी टू जो है इस सर्कुलर वायर की वजह से जो आएगा उसकी Magnetic field को हम लिख सकते हैं mu naught I multiplied by इसका एंगल, एंगल हो जाएगा आपका pi divided by four pi R. Now अब इसमें क्योंकि वायर में सर्कुलर वायर है तो इसकी जो वायर में इसकी वायर की वजह से Magnetic field होएगा वो आपका इस डायरेक्शन में होएगा, क्योंकि आपका एक्स एक्सिस इधर पॉजिटिव है तो उधर ये माइनस आई कैप आ जाएगा, माइनस आई इसकी डायरेक्शन होएगी। प्लस अब बी थ्री की बात कर लेते हैं, बी थ्री जो डायरेक्शन है उसमें करंट इस डायरेक्शन में आ रहा है तो ये Magnetic field फिर वापस माइनस जेड डायरेक्शन में आएगा, ठीक है, और वैल्यू इसकी यही होएगी। सो ये हो जाएगा mu naught I divided by four pi R minus k cap. बस इनको हमें जो जो चीज़ कॉमन आ रही है वो कॉमन लेके फाइनल आंसर लिख लेना है। Common mu naught I by four pi R आ रहा है, सो ये हो गया आपका mu naught I divided by four pi r, ये हो गया आपका minus I minus two k cap. जानबूझ के इस वजह से, और ये अच्छा यहाँ पे टू पाई आएगा आई वाले के साथ माइनस के कैप और इस वाले के साथ ऊपर पाई आएगा, so minus pi I cap into two k cap, ये आपका आंसर हो जाएगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि अपना option number A would be the right answer.